आज्ञा को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। आज्ञा को इंग्लिश में आप Command या Order कह सकते हैं। Command या Order यानी कि किसी को कोई आदेश देना या किसी को कोई Command देना। यानी कि जैसे अगर आप ये कहना चाहें कि जनरल ने आगे बढ़ने का आदेश दिया तो आप कह सकते हैं the general issued a command to advance. The general issued a command to advance. या अगर आप ये कहना चाहें कि टीचर ने कक्षा में चुप्पी बनाए रखने की आज्ञा दी या आदेश दिया तो आप कह सकते हैं the teacher gave a command for silence in the classroom. The teacher gave a command for silence in the classroom. या अगर आप ये कहना चाहें कि अधिकारी ने अपने काम को समाप्त करने की आज्ञा प्राप्त की या Order प्राप्त किया तो आप कह सकते हैं the officer received a order from his superior to complete the mission.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।